हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Study hacks चैनल पे। मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। तो एक बार फिर से मैं आपके सामने लाया हूं एक नई सीरीज जिसमें हम बात करेंगे english grammar की एकदम बेसिक लेवल से, ठीक है, एकदम जीरो लेवल से बात करेंगे english grammar की, ताकि आप एकदम बेसिक लेवल से सीखो और एडवांस लेवल तक चले जाओ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं कि आज क्या-क्या हम लोग बेसिक में सीखने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें कुछ बेसिक कंसेप्ट सीखने हैं, ठीक है, क्योंकि हम एकदम बच्चे लेवल से चलेंगे और एडवांस लेवल तक जाएंगे, ठीक है। तो कुछ बेसिक कंसेप्ट सीखने से पहले मैं बता दूं कि हमें लैंग्वेज की जरूरत क्यों होती है, ठीक है। तो लैंग्वेज क्या है, एक मीडियम है कम्युनिकेशन का, ठीक है। उस लैंग्वेज को सीखने के लिए हमें सबसे पहले उसका क्या पता होना चाहिए, लॉजिक पता होना चाहिए, ठीक है। अगर हमें उस चीज का लॉजिक पता होगा तो हम बड़ी आसानी से वो लैंग्वेज सीख लेंगे। और लॉजिक के बाद हमें क्या पता होनी चाहिए, तो ग्रामर, ठीक है। तो अगर हम इंग्लिश सीख रहे हैं तो सबसे पहले हम लॉजिक सीखेंगे, ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे ग्रामर पे, ठीक है। तो कुछ बेसिक कंसेप्ट है जो कि हमें आनी चाहिए। आई होप आप सभी को पता होगी चीजें, फिर भी मैं आपका रिवीजन करवा रहा हूँ क्योंकि ये एक बेसिक क्लास है, ठीक है। तो आपको पता होगा क्या क्या होते हैं, लेटर होते हैं और सिलेबल्स होते हैं, ठीक है। तो लेटर्स क्या होते हैं, अगर इंग्लिश में बात करें तो 26 लेटर होते हैं, ठीक, जिसको दो कैटेगरी में बांटा जाता है, ठीक है, वॉवेल्स और कॉन्सोनेंट्स, ठीक है। तो वॉवेल आपको पता ही होगा, जिसको क्या करते हैं, प्रोनाउंस करते हैं without any help of any other letter, ठीक है, उनको क्या बोलते हैं, वॉवेल्स बोलते हैं। जैसे क्या है, ए ई आई ओ यू, तो इनके बोलने में कोई और लेटर का हमें यूज नहीं पड़ता है, ठीक है। तो इनको क्या बोलते हैं, वॉवेल्स बोलते हैं। और कॉन्सोनेंट कौन हो जाते हैं, जो रिमेनिंग 21 बच रहे हैं, ठीक है, वो कॉन्सोनेंट होते हैं, क्योंकि इनको प्रोनाउंस करने के लिए हमें वॉवेल का यूज करना पड़ता है। जैसे बी देखो, अब बोलोगे बी तो बी में ई का भी सेंस आता है, सी बोलोगे तो ई का भी सेंस आता है, तो ये सब क्या है, कॉन्सोनेंट है, ठीक। तो आपको अगर नहीं पता होगा तो मैं बता दूं, ये चीज आपने हो सकता है कहीं पढ़ा होगा या फिर नहीं पढ़ा होगा, स्किप किया होगा। तो आप जब डब्लू बोलते हो या वाई बोलते हो, ठीक है, तो इसमें आप किसी भी वॉवेल का यूज नहीं करते हो, तो आप इसको दोनों तरह से रख सकते हो, इसको वॉवेल भी मान सकते हो और कॉन्सोनेंट्स भी मान सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बात करते हैं। आई होप आपको ये सारी चीजें अच्छे से समझ आ गई होगी, तो आगे बात करते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि वर्ड क्या होता है, ठीक है। तो कोई भी साउंड जो आपके माउथ से क्या हो, प्रोड्यूस हो, लेकिन उसका क्या होना चाहिए, एक मीनिंग होना चाहिए, तो उसी को हम क्या बोलेंगे, वर्ड बोलेंगे। और वर्ड जो होता है वो लेटर से फॉर्म होके बनता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे देख लो, वर्ड्स ही एक वर्ड है जो कि लेटर से बना है, डब्ल्यू से, ओ से, आर से, डी से और एस, ठीक है।
ठीक है, तो कोई भी वर्ड बनता है तो उसमें क्या-क्या चाहिए होता है, वॉवेल और कॉन्सोनेंट दोनों की जरूरत पड़ती है, ठीक है। और वो क्या बन, किससे बना होता है, तो लेटर से, लेटर के कॉम्बिनेशन से। और क्या होना चाहिए, मीनिंगफुल होना चाहिए, ऐसा नहीं कि कुछ भी लिख दिया वो वर्ड नहीं होगा, उसका एक मीनिंग होना चाहिए, मतलब होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे सिलेबल्स की। तो सिलेबल्स क्या है, part of word pronounced in one instance is called a syllable. A word can be one और मोर सिलेबल, ठीक है। तो अब जब कोई भी वर्ड को प्रोनाउंस करते हो, ठीक है, तो एक ही बार में नहीं करते हो आप, उसमें एक या दो बार या तीन बार आप क्या लेते हो, एक पॉज लेते हो, आपका लिप्स उतनी बार क्या करता है, मूव करता है, वो क्या आपस में टच करते हैं, ठीक है, तो उसी को सिलेबल कहते हैं। आप ऐसे ही याद रखो कि जितनी बार आपके लिप्स टच करेंगे उस वर्ड में उतने सिलेबल होंगे, ठीक है। तो आप इस वर्ड को दोहरा सकते हो, जैसे कि जिसमें वन सिलेबल है यू, ठीक है, तो आपके लिप्स एक बार ही टच होंगे जब आप यू बोलोगे, मी बोलोगे, गो बोलोगे, रन, सिट, ईटीसी, ठीक है। तो ये सब क्या है, वन सिलेबल है, इसमें एक ही सिलेबल है, आपके होठ एक बार ही टच होते हैं, ठीक है। अगर दो सिलेबल्स के जो वर्ड है उसको बोलो फादर, तो आपके होठ दो बार टच होंगे, ठीक है। एक बार में आप नहीं बोल पाओगे, एक बार टच करके उसके बाद ओपन करके आप फादर नहीं बोल पाओगे, आपको फिर से टच करना पड़ेगा, ठीक है। फादर हो गया, वाटर हो गया, मंकी हो गया, ब्यूटी हो गया, ठीक है। और मोर देन टू सिलेबल्स वाले हैं जैसे कि ब्यूटीफुल, ठीक है, डेमोक्रेसी, पॉसिबिलिटी, तो आप इसको एक बार में नहीं बोल पाओगे, तो इसको बार बार तोड़ते हैं, ठीक है। तो हमें पता होना चाहिए कि सिलेबल्स कौन कौन से होते हैं, किस वर्ड में कितने सिलेबल्स हैं। अगर आप उसको तोड़ पा रहे होगे तो आपको आगे की ग्रामर समझने में बहुत ही आसानी होगी, क्योंकि ये सब बेसिक चीज़ है जिसको हम लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन आपको आगे की चीज़ों में ये बहुत ही हेल्पफुल होगा, ठीक है। तो इसलिए मैं ये सारी चीज़ें आपको बता रहा हूँ फर्स्ट क्लास में, बेसिक क्लास में, कि ताकि आपको बेसिक क्लियर हो, ठीक है। अगर किसी भी चीज़ को आप सीखना चाहते हो तो सबसे पहले आपको बेसिक क्लियर करनी पड़ेगी, ठीक है। जैसे आप मैथ्स पढ़ते हो तो आपको पता होना चाहिए कि एडिशन क्या होता है, सब्सट्रैक्शन क्या होता है, डिवीजन क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन क्या होता है। वैसे ही किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए आपको उसकी बेसिक चीज पते होनी चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। सेंटेंस क्या होता है, कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड होता है जो एक कंप्लीट सेंस देता है, ठीक है, उसी को सेंटेंस कहते हैं। अब ये भी बोल सकते हो कि group of word which makes complete sense is called sentence, ठीक है। तो वर्ड का वह समूह जो एक सेंस देता होगा, ठीक है, एक कंप्लीट सेंस देता होगा, उसको हम सेंटेंस बोलेंगे। तो सेंटेंस में क्या-क्या चीजें होनी चाहिए, ठीक है, तो क्या होनी चाहिए, एक सब्जेक्ट होना चाहिए और एक Verb होना चाहिए, ठीक है। ऑब्जेक्ट होगा फिर भी वो सेंटेंस होगा या नहीं भी होगा फिर भी कोई मतलब नहीं है, लेकिन एक सेंटेंस में क्या होना चाहिए, सब्जेक्ट और Verb तो होना ही चाहिए, ठीक है। जैसे आप बोल लो कि ही सिंग, ठीक है, तो Verb भी है और ये क्या है, सब्जेक्ट भी है। तो ऑब्जेक्ट हो या ना हो कोई मतलब नहीं, लेकिन आपके पास एक क्या होना चाहिए, सब्जेक्ट और Verb दोनों होना ही चाहिए, तभी आप एक सेंटेंस बना सकते हो। ठीक है, ठीक है, देख पा रहे होंगे यहाँ से कि सेंटेंस में क्या क्या होना चाहिए, एक सब्जेक्ट होना चाहिए और एक क्या होना चाहिए, Verb होना चाहिए। ठीक है, तो सेंटेंस तभी कंप्लीट होगा जब उसमें एक सब्जेक्ट और Verb हो। बात कर लेते हैं फ्रेज की। फ्रेज क्या होता है, तो कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड होता है that make sense but not complete sense is called a phrase. ठीक है, तो फ्रेज ऐसा वर्ड है जो कि एक सेंस तो बनाता है, कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड तो ये भी है सेंटेंस के जैसे, एक सेंस भी बनाता है, लेकिन ये अपने आप में कंप्लीट सेंस नहीं होता है। ठीक है, आप ये भी बोल सकते हो a group of words which make sense but not complete sense is called a phrase. जैसे कि देख लो एट द डोर, दरवाजे पे, ठीक है, तो दरवाजे पे क्या, ठीक है, आपके मन में सवाल आ जाएगा कि दरवाजे पे क्या, तो एक कंप्लीट सेंस नहीं है, पर इसका एक सेंस है कि at the door, sense of time, of great courage. ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है क्लॉज। क्लॉज क्या होता है, group of word which form part of sentence. ठीक है, तो ये क्या होता है, वर्ड का वो समूह होता है जो क्या एक सेंटेंस का पार्ट बना है, एक हिस्सा बनता है। ठीक है, and contain a subject and a predicate is called a clause. तो उसमें क्या क्या होता है क्लॉज में, एक क्लॉज में क्या क्या होना चाहिए, सब्जेक्ट और प्रीडिकेट। ठीक है, तो सब्जेक्ट क्या होता है, प्रीडिकेट क्या होता है, ये मैं आपको आगे डिटेल में बताऊंगा। तो यहाँ पे आप समझ लो बस इतना ही कि क्लॉज में एक सब्जेक्ट होना चाहिए और एक प्रीडिकेट होना चाहिए। ठीक, तो जो क्लॉज होता है वो अकेले भी एक मतलब दे सकता है। जैसे यहाँ पे देखो, ही वाज नॉट वेल, ठीक है, तो वो अच्छा नहीं था, ठीक है, तो किसी ने कहा या कुछ भी कहा, तो ये अकेले में तो एक मीनिंग दे रहा है। ठीक है, सब्जेक्ट भी और प्रीडिकेट भी, और ये क्या है, एक सेंटेंस का पार्ट है। जैसे सेंटेंस है do you know the man who came here yesterday, ठीक है, तो हु केम here yesterday भी आप एक सेंटेंस बना सकते हो, लेकिन ये क्या है, सेंटेंस का पार्ट है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, क्लॉज बोलेंगे। ठीक है, आइए अब बात कर ले कि कितने प्रकार के सेंटेंस होते हैं, काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस। तो ये मेनली चार काइंड्स के होते हैं, कौन कौन से, तो सबसे पहला होता है एजर्टिव और डिक्लेरेटिव सेंटेंस। ठीक है, तो क्या करता है वो एक स्टेटमेंट को क्या करता है, एजर्शन देता है या क्या करता है, डिक्लेयर करता है कि वो स्टेटमेंट कहना क्या चाह रहा है। ठीक है, जैसे India is a great country, तो इंडिया के बारे में क्या कर रहा है, डिक्लेयर कर रहा है कि कुछ बता रहा है कि इंडिया कैसा है, तो ग्रेट कंट्री है, वह कैसा है, तो नोबेल मैन है। ठीक है, आप ऐसे एग्जांपल समझो कि ये बच्चा है, इसका नाम क्या है, रिचर्ड। ठीक, तो रिचर्ड क्या कर रहा है, तो Richard is feeding the hens, वो क्या कर रहा है, मुर्गे को दाने खिला रहा है। ठीक है, तो डिक्लेयर होना है ना कि रिचर्ड कल क्या आ रहा है, तो फीडिंग द हेंस। ठीक है, तो इसको आप बोल सकते हो एजर्टिव और डिक्लेरेटिव सेंटेंस।
चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है इंट्रोगेटिव सेंटेंस, ठीक है। तो ऐसा सेंटेंस जो आपसे क्या करे, सवाल पूछे, आपसे क्वेश्चन आस्क करे, उसी को बोलते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस। जैसे मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा हूं कि व्हाट इज योर नेम, आपका नाम क्या है, तो मैं आपसे क्या कर रहा हूँ, क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, ठीक है। फिर से आ गया बेचारा बच्चा रिचर्ड, ठीक है। इसकी मॉम ने पीछे से देखा तो वो सोच में पड़े कि आखिर रिचर्ड कर क्या रहा है, तो उसने क्या करा, सवाल पूछा, व्हाट इज रिचर्ड डूइंग, ठीक है। या कोई भी बंदा देखेगा, ठीक है, हम और आप साथ में थे, रिचर्ड के पीछे से गुजरे तो हमने पूछा कि रिचर्ड कर क्या रहा है, हम दोनों ने सोचा, तो एक क्वेश्चन आस्क किया खुद से, ठीक है। नेक्स्ट है इंपेरेटिव सेंटेंस। कौन से होते हैं imperative sentence? A sentence that express a command और रिक्वेस्ट और entreaty is called imperative sentence. तो इंपेरेटिव सेंटेंस वो होते हैं जो क्या करे, एक्सप्रेस करता है कि कहीं पे कमांड तो नहीं दिया जा रहा है, कहीं पे रिक्वेस्ट तो नहीं किया जा रहा है, ठीक है, या फिर इंट्रीटी तो नहीं है, तो उसी को बोलते हैं इंपेरेटिव सेंटेंस, ठीक है। जैसे आपके टीचर आपको कमांड देते हैं बी क्विट, कि शांत रहो, या फिर आप कोई गलती कर देते हो तो आप उनसे क्या करते हो, रिक्वेस्ट बोल करते हो या माफी मांगते हो कि फॉरगिव अस, हमें माफ कर दीजिए, ठीक है। फिर से देखो बेचारा रिचर्ड के पास एक डॉग है, ठीक है, टॉमी, तो इसने क्या किया, कुत्ते ने इसका एक चप्पल लेके भाग रहा है, ठीक है। तो वो उसको क्या कर रहा है, ऑर्डर दे रहा है, कमांड दे रहा है कि कम बैक, कि वापस आ जाओ, वापस आ जाओ, मेरा चप्पल लेके तो वापस आ जाओ, ठीक है। तो मैंने ये एनिमेशन वाले पिक इसलिए डाले कि आप पिक देखोगे तो आपको चीजें अच्छे से क्लियर होगी और लंबे समय तक याद होगी, ठीक है। नेक्स्ट है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, ठीक है। तो कैसे सेंटेंस होते हैं? A sentence that express a sudden feeling of pleasure, sorrow, anger और surprise is called an exclamatory sentence, ठीक है। तो ऐसा सेंटेंस जो एक्सप्रेस करता है आपका सडन फीलिंग, ठीक है। मान लो कि आपको चोट लग गई तो आप सडन, आपका वो फीलिंग जो होता है दुख भरा, वो क्या होता है, सॉरो भरा, सडन ही आता है। या फिर क्या हो कि आपकी लॉटरी लग गई तो आप सरप्राइज हो जाते हो, तो वो भी सडन आता है, आप सोच समझ के नहीं करते उस फीलिंग को, वो फीलिंग जो सडन आता है, ठीक है। जैसा आप देख पा रहे हो कि आपने बहुत सुंदर दृश्य देखा तो आप क्या बोलते हो, व्हाट अ लवली वेदर, ठीक है। आपको मौसम बहुत सुहावना लगता है तो आपके मुंह से अपने आप निकल जाता है व्हाट अ लवली वेदर। आप ऐसा सोच के नहीं जाते कि मुझे ये चीज करनी है। तो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में जो भी वर्ड यूज करते हैं आप, ठीक है, ऐसा सेंटेंस जो कि अपने आप निकले, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Parts of speech पढ़ना है, ठीक है। तो मैं आपको याद करवाने के लिए एक राइम के रूप में आपको ये सारी चीजें दे रहा हूँ, ठीक है। आप इसको जब दो बार तीन बार पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा कि जो Parts of speech के Noun है, Pronoun है, एडजेक्टिव है, Verb है, एडवर्ब है, प्रीपोजिशन है, कंजक्शन है, इंटरजेक्शन, उनका काम आखिर है क्या, ठीक है, वो क्या एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है। तो आगे हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन आपके लिए मैंने एक ओवरव्यू लाया है, ठीक है। अगर आप इस राइम को दो तीन बार पढ़ लेते हो तो आपके दिमाग में सारी चीजें सेट हो जाएगी, ठीक है।
जैसे क्या है कि every name is called a noun as field and fountain, street and town, ठीक है। तो Noun क्या है, जो भी नाम आप लेते हो वो सारा क्या है, Noun है। जैसे फील्ड हो गया, फाउंटेन हो गया, स्ट्रीट हो गया, टाउन, किसी का भी नाम लो, सब कुछ क्या है, Noun है। देख पा रहे होंगे ये फाउंटेन क्या है, Noun है। In place of noun the pronoun stands as he and she can clap their hands. तो Noun की जगह पे जो आता है वो क्या है, Pronoun है। कौन कौन, ही और सी, ठीक है। The adjective describes a thing, a magic wand और अ ब्राइडल रिंग। तो एडजेक्टिव क्या डिस्क्राइब करता है, वस्तु के बारे में बताता है, ठीक है। जैसे कि वैंड था, तो वैंड कैसा था, मैजिक वैंड था, ठीक है। रिंग था, किसका रिंग था, तो ब्राइडल रिंग, ठीक है। जैसे देख पा रहे होंगे इस परी को, क्या है, इसके हाथ में क्या है, वैंड है। तो कौन सा वैंड है, मैजिक वैंड है, ठीक है। तो थिंग्स के बारे में डिस्क्राइब कर रहा है। कौन सा रिंग था, तो ब्राइडल रिंग, ठीक है। Most verbs means action, something done, to read and write, to jump and run, ठीक है। तो जो भी Verb होते हैं वो एक्शन डिनोट करते हैं या फिर कि कुछ कार्य हुआ है वो बताते हैं। जैसे टू रीड, उसने पढ़ाई की, राइट किया या जंप किया या क्या कर रहा है, भाग रहा है, ठीक है। जैसे देख पा रहे हैं इस बंदे को क्या कर रहा है, भाग रहा है, ठीक है, रन कर रहा है। How things are done the adverbs tell as quickly, slowly, badly, well, ठीक है। तो एडवर्ब क्या बताता है कि कैसे जो चीज है वो हो रही है, ठीक है। जैसे क्विकली, कोई बंदा दौड़ रहा है तो कैसे दौड़ रहा है, एकदम क्विकली दौड़ रहा है या फिर स्लो धीमे धीमे दौड़ रहा है, ठीक है। कोई कैसा है, बैड है या वेल है, ठीक है, बैडली कर रहा है कोई भी चीज या बहुत अच्छे से कर रहा है। तो एडवर्ब हमें बताता है कि थिंग्स, कोई भी वस्तु कैसे किया जा रहा है, ठीक है। The preposition shows relation as in the street और एट द स्टेशन, ठीक है। तो प्रीपोजिशन क्या दिखाता है, रिलेशन बताता है, ठीक है। जैसे कि एज इन द स्ट्रीट, आप कहाँ थे, गली में थे, ठीक है। एट द स्टेशन, देख पा रहे होंगे यहाँ पे प्रीपोजिशन, कहाँ पे ये बंदा रिचर्ड कहाँ पे पहुंच गया, स्टेशन पे पहुंच गया, एट द स्टेशन, ठीक है। Conjunctions joins in many ways sentences, words और फ्रेज एंड फ्रेज, ठीक है। तो कंजंक्शन क्या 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 है कि वो ज्वाइन करता है किस चीज को, सेंटेंस से सेंटेंस को करेगा या वर्ड को वर्ड से, ठीक है, वर्ड को सेंटेंस से या फ्रेज को फ्रेज से ज्वाइन करता है, ठीक है। जैसे क्या क्या है कंजंक्शन, और एंड, ठीक है। जैसे देख पाएंगे इस दो परी को क्या कर रहा है, कंजंक्शन ज्वाइन कर रहा है, ठीक है। The interjection cries out heed and exclamation point must follow me, ठीक है। तो इंटरजेक्शन क्या होता है, जब आपको अचानक से कहीं पे चोट लगे या कोई भी फीलिंग आता है तो उसको व्यक्त करता है कौन, तो इंटरजेक्शन। जैसे हीड, ये कुत्ता जा रहा था और यहाँ पे टकरा गया इसका सर, ठीक है, तो ये क्या हो गया, चिल्लाया, ठीक है, तो हीड हो गया, टकरा गया, तो ये एक्सक्लेमेशन साइन निकला इसके मुंह से, ठीक।
तो आपके लिए मैंने ये प्रैक्टिस एक्सरसाइज रखा है, ठीक है, आप इसको अच्छे से करना, आपको जब पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है, तो आप सारे को अपने घर पे बैठ के आराम से प्रैक्टिस करना, ताकि आप चीजों को सीख पाओगे। एकदम बेसिक लेवल की चीज है, ठीक है, आप इसको प्रैक्टिस करोगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, ठीक है। और मैं सजेस्ट करूँगा कि आपको ये जो मैंने Parts of speech के राइम्स बनाए हैं, इसको दो से तीन बार अगर आप पढ़ लेते हो, ठीक है, आपको पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगी, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। आप चीजों को बड़ी आसानी से रिमेंबर कर सकते हो कि Noun का क्या काम है, Pronoun का क्या काम है, एडजेक्टिव का क्या काम है, Verb का, एडवर्ब का, प्रीपोजिशन का, कंजंक्शन का, इंटरजेक्शन का, आपके माइंड में एक ओवरव्यू हमेशा बना रहेगा, ठीक है। पंद्रह क्वेश्चन है आपको करने हैं और कमेंट में बताना है कि आपकी, आपने कितने सही किए और कितने गलत किए, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।